बिहार में आफ़त का मौसम आस्मान से बरस रही आग गया वपटना में 12 तैतालिस के बार बिहार में आस्मान से आग बरस रही है राजधानी समेट पूरे बिहार में 12 लगातार चड़ता जा रहा है मंगलबार को पटना में मौसम का सबसे गर्म दिल रहा जबकि 43.4 डिग्री सेल्सियस के साथ गया बिहार का सबसे गर्म शहर रहा बुदबार को भी राहत नहीं मिली अगले 10 मई तक पटना का तापमान 44 डिग्री सेल्सियस पार कर सकता है इस कारण जन जीवन बुरी तरह से प्रभावित हो गया है पुणिया छोड़ सभी जगा पाराच 40 के पार है मंगलवार को पटना का अधिक्तम तापमान 43 डिग्री और नियून तम 24.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया गया का अधिक्तम तापमान 43.4 डिग्री और नियून तम 23.2 डिग्री सेल्सियस रहा वहां हवा में नमी की मात्रा 13 फीसद रिकॉर्ड की गई बागलपूर का अधिक्तम तापमान भी इस मौसम का सबसे अथिक्ट 41.5 डिग्री और नियूंतम 23.2 डिग्री सेल्सियस रहा पुणिया का अधिक्तम तापमान, 38 डिग्री और नियून तम 22 दसम्डव 4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया बुद्वार को भी तीज़ धूब, उमस और हुल्लू के हालात मुद्वार को भी पूरे प्रदेश में तीज़ धूब, उमस और लू के थपेरों से लोग परिशान रहे आकास से आग बरसने जैसे हालात कायम रहे हवा में नमी की मात्रप कम होने से गर्मी और ज्यादा महसूर्थ हो रही है इस ते आम लोग परिशान है, 44 टिगरी तक जा सकता है तापमान मौसम बिभा के अनुजार 13 मई तक पटना गया राजगीर और अंगाबाद, मुजफरपूर और नालंदा लू की चपेट में रहेगा दक्षिन बिहार में धूलबरी गर्म पच्वा हवाएं चलेंगी, उत्तर और पुर्वी बिहार में तापमान यथावत रहने की संभावना है सापता ही पुर्वानुमान के अनुसार गया और पटना का अजित्तम तापमान 9 और 10 मई को 44 डिवी सेल्सियस तक पहुँचने की आशंगा है